Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज के video में आप लोगों का हम लोगों के यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की video में हम लोग आलू का चॉप बनाने की रेसिपी लेके आए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। तो सबसे पहले हम लोग एक कटोरा बेसन ले लिए हैं और बेसन में जो है एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर को डाल देंगे और फिर जो है एक छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर को डाल देंगे और फिर जो है एक छोटी चम्मच गरम मसाले को भी डाल देंगे और फिर जो है अजवाइन को जो है हाथ से क्रश करके डाल देंगे और फिर जो है टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। तो उतने टाइम जो कोई हम लोगों के चैनल पे नहीं है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और video को भी लाइक कर दीजिएगा। तो देख ही सकते हैं हम लोग इसमें सारे मसाले ऐड कर दिए और इसमें जो है थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका जो है घोल तैयार कर लेंगे। तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा पानी करके इसमें डालना है। और इसे जो है ना ही ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। आप लोग इसका जो कंसिस्टेंसी है देख ही सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग उबले हुए आलू ले लेते हैं और ये जो है इसे हम लोग पाँच छः घंटे पहले ही उबाल के रख लिए थे। अगर आप लोग इसे पाँच छः घंटे पहले ही उबाल के रख लेंगे तब ये जो ठंडा होगा और फिर जब हम लोग इसे जो मैश करेंगे तब इससे पानी नहीं निकलेगा। अगर आप लोग इसे जल्दी से उबाल के अभी ही करेंगे तब इसे जो है इसका जो चोखा बनेगा वो जो है गीला बन जाएगा। तो इसे हाथ की ही मदद से कर लेंगे और आप लोग जब इसे आलू चॉप को खाते हैं तब आपके मुंह में इसका बड़ा बड़ा पीसेस भी आता है। तो इसे अच्छे तरीके से नहीं करना है, इसे हाथ से ही अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। तो आप लोग देख ही सकते हैं इधर हम लोग चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक का जो है पेस्ट तैयार कर लिए हैं और उसे थोड़ा सा उस बेसन के घोल में भी डाल दिए हैं। और फिर इधर हम लोग गैस को ऑन कर लेते हैं और उस पर कढ़ाई चढ़ा के उसमें जो है सरसों का तेल डाल देते हैं। और जब सरसों का तेल गर्म हो जाए तब हम लोग उसमें डालेंगे पीली सरसों और थोड़ा सा जीरा डाल दिए हैं। और जब जीरा और फिर वो जो पीली सरसों थी अच्छे तरीके से पक जाए तब हम लोग उसमें सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और फिर वो जो हरी मिर्च और फिर अदरक का जो पेस्ट था उसे डाल के अच्छी तरीके से चम्मच की मदद से कर लेंगे। और वो जो उबले हुए आलू थे उसे डाल देंगे और जो है चम्मच की मदद से इसे मिक्स कर लेंगे। और ध्यान रखिएगा कि इसे मिडल फ्लेम पे ही अच्छे तरीके से कर लेना है और इसे बीच बीच में जो है मिलाते भी रहना है। और आप लोग देख ही सकते हैं इसमें हम लोग टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल दिए हैं। तो इसमें थोड़ा करके ही नमक डाल रहे हैं ताकि जब ये जो इसका नमक और फिर उसका नमक मिल जाएगा तब ये कुछ ज़्यादा ही नमकीन हो जाएगा। तो इसमें थोड़ा थोड़ा ही नमक डालना है। और फिर जो है इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर डाले हैं और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाले हैं और फिर एक छोटी चम्मच गरम मसाला डाले हैं और डाल के जो है अच्छे तरीके से मिक्स कर लिए हैं।
इस फ़ोरन में आप सूखी लाल मिर्च ज़रूर ही डालिएगा, इससे जो है बहुत ज़्यादा अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो आप लोग देख ही सकते हैं, इसे हम लोग अच्छे तरीके से मिक्स कर रहे हैं और इसे अच्छे तरीके से जो है बना के तैयार कर लेंगे। तो इसमें जो है कोई कोई सूखी लाल मिर्च का पीस बड़ा था तो उसे हम लोग हाथ की मदद से छोटा करके डाल देते हैं। आप लोग चाहे तो पहले भी इसे हाथ से छोटे छोटे पीसेस में कट करके डाल सकते हैं। और आप लोग देख ही सकते हैं आलू का जो चोखा है हम लोगों का बन के तैयार हो चुका है। और ये जो बैटर है इसका आप लोग कंसिस्टेंसी देख ही सकते हैं। और इसे जो हम लोग हाथ से अच्छे तरीके से पहले मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद जो है इसे छोटे छोटे बॉल्स बना लेते हैं। उसके बाद उस बॉल्स को दबा के पेड़े के शेप में कर लेते हैं। जैसे पेड़ा का शेप रहता है, उसी शेप हम लोग दे देते हैं और इसे अच्छे तरीके से उस घोल में डुबो करके तैयार कर लेंगे। तो पहले हम लोग जो है पेड़ा तैयार कर लेते हैं। तो आप लोग video को स्किप करके मत देखिएगा, वरना आप लोग अच्छे तरीके से इसे नहीं समझ पाएँगे। तो सारे पेड़े बन के तैयार हो चुके हैं। इधर हम लोग गैस को ऑन कर लेते हैं और इस पर जो है कढ़ाई चढ़ा के, कढ़ाई जब गर्म हो जाए तब हम लोग उसमें सरसों का तेल डाल दिए हैं और सरसों के तेल में जो है इन पेड़ों को उस घोल में डुबा करके अच्छे तरीके से डाल देंगे। तो ये जो चॉप है, इसे हम लोग अच्छे तरीके से मिडिल फ्लेम पे तल लिए और इसे जो है एक प्लेट में पेपर डाल के उसके ऊपर रख लेंगे। आप लोग देख ही सकते हैं हम लोग इसमें सोडा का यूज़ नहीं किए हैं और ये कितना ज़्यादा फुला फुला बना है और ये जो है घर के बेसिक मसाले से बना है जो हर किचन में अवेलेबल होता ही है। तो आप लोग भी इस डिश को ज़रूर ही बनाइएगा और आप लोगों को ये रेसिपी कैसा लगा कमेंट में ज़रूर ही बताइएगा। तो आप लोग देख ही सकते हैं हम लोग इसमें और सारे आलू चॉप को तल लेते हैं और इसे बीच बीच में पलटाते भी रहेंगे ताकि ये जो है जले ना। तो आप लोग देख ही सकते हैं इसे जो है हम लोग अच्छे तरीके से कर लेते हैं और इसका कलर भी जो है कितना ज़्यादा अच्छा है और ये कितना फुला फुला सा बन के तैयार हुआ है। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ही बनाइएगा। इधर हम लोग तल भी लेते हैं और जो है चम्मच की मदद से बीच बीच में पलटाते भी रहेंगे। और आप लोग जो है इसे मोर मोड़े के साथ भी खा सकते हैं और चटनी के साथ भी इसे खा सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा लगता है। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ही बनाइएगा और मार्केट से मत लाइएगा। मार्केट का उतना शुद्ध नहीं रहता है और ना ही उतना जो है अच्छा नहीं रहता है। तो घर का जो है बहुत ही ज़्यादा शुद्ध रहता है। तो आप लोग भी घर पे ज़रूर ही बना के इसे ट्राई करिएगा। तो इसे देख ही सकते हैं, हम लोग जो है इसे पलटा लेते हैं क्योंकि ये जो है एक तरफ़ से पक के तैयार हो चुका है। जब ये अच्छे तरीके से पक जाएगा तब हम लोग एक प्लेट पे जो है पेपर रख के इसे डाल देंगे ताकि इसका जो ऑयल है जो इसके अंदर है वो निकल जाए।
तो आप लोग देख ही सकते हैं सभी के सभी को हम लोगों ने पलटा दिया है और जो है इसे अच्छे तरीके से अब निकाल लेंगे। तो ये जो है हम लोगों का सुपर टेस्टी, सुपर डिलीशियस सा चटपटा सा मसालेदार सा आलू चॉप बन के रेडी हो चुका है। तो आप लोग इसे मुरमुरे चटनी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। अगर आप लोगों को हम लोगों का video कैसा लगता है कमेंट में ज़रूर ही बताइएगा। और आप लोगों को हम लोगों का video देखने के लिए थैंक्स. इसको जो है घर में बनाइए और बरसात के मौसम में ये खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। तो आप लोग भी इसे ज़रूर ही बना के ट्राई करिएगा। और इसे जो है हम लोग मुरमुरे के साथ सर्व कर लेते हैं और हम लोग इसे चटनी के साथ भी सर्व कर लेंगे। और आप चाहे तो इसे मुरमुरे या फिर चटनी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा लगता है। तो आप लोग देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहा है और कितना फुला फुला है। तो इधर हम लोग मुरमुरा ले लेते हैं और मुरमुरे के जो है अच्छे तरीके से एक प्लेट में डाल देते हैं और उसके ऊपर से जो है हम लोग इसे सजा देंगे और उसके बाद हम लोग इसे सर्व कर लेंगे। तो आप लोग देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। जो अभी तक हम लोगों के चैनल पे नहीं सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वो प्लीज़ हम लोगों के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आप लोग देख ही सकते हैं इसे जो है अच्छे तरीके से हम लोग सर्व कर लेते हैं। तो इसे हम लोग डेकोरेट भी कर देते हैं थोड़ा सा और इसे सर्व कर लेंगे। तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा लगता है और ये जो है सर्व हो चुका है। और ये जो हम लोगों का सुपर टेस्टी, सुपर डिलीशियस चटपटा सा मसालेदार सा आलू चॉप बन के रेडी हो चुका है और इसे जो हम लोग सर्व भी कर लिए हैं। और आप लोगों का हम लोगों का video देखने के लिए थैंक्स. और ये रेसिपी की आपको कैसा लगा वो भी कमेंट में ज़रूर ही बताइएगा। टेस्टी लगेगा तो इस जिसको ज़रूर ही तैयार करिएगा।